Good morning friends recently मैंने एक वेब सीरीज़ कंप्लीट किया है, देखा है मैंने। इसका नाम है Mirzapur season 2 <coughs> आप सबने Mirzapur season one I hope देख ही चुका होगा। बहुत ज़्यादा हाइप था, बहुत एक नंबर भी था, बहुत सॉलिड था। उस हिसाब से एक्सपेक्टेशन था मेरा बहुत ज़्यादा mirzapur 2 से भी, लेकिन निराश किया mirzapur 2 हर तरफ से निराश किया मुझे। तो कुछ कुछ पॉइंट्स के बारे में, कुछ उसके नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में हम लोग बात करते हैं, पॉजिटिव के बारे में थोड़ा बहुत बात करेंगे, मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लगा नहीं, फिर बात करेंगे। पहला जो मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा, जो एसेंस है mirzapur का, जो एसेंस था mirzapur 1 में, वो था उसका रॉनेस। मतलब जिस जगह पे जिस लहजे में बात करना चाहिए उसी लहजे में वहाँ पे बात किया गया था, है ना, विदाउट एनी हेजिटेशन। हर कैरेक्टर वहाँ पे निखर के आ रहा था, ठीक है। mirzapur 2 में क्या हुआ है, लगता है हर कैरेक्टर थोड़ा दबा हुआ है, निखर के नहीं आ पा रहा है। जितना निखर के आना चाहिए वो निखर के नहीं आ पा रहा है कैरेक्टर्स। तो यहाँ पे mirzapur 2 में एसेंस जो है, रॉनेस जो होना चाहिए था वो रॉनेस नहीं है, मिसिंग है। तो ये सबसे पहला मुझे लूपहोल्स लगा कि रॉनेस जो होना चाहिए था रॉनेस नहीं है। दूसरा चीज़, इसका पेस, इस सीज़न का जो पेस है, बिकॉज 10 एपिसोड है, ऑलमोस्ट हर एक एपिसोड 50 मिनट्स और 1 आवर का है, मतलब साढ़े आठ से 9 घंटा तक टोटल सीरीज़ का ये टाइम ड्यूरेशन है। तो जिस पेस में ये वेब सीरीज़ चलना चाहिए वो पेस बहुत ही स्लो है। पहला 2 एपिसोड तो सीज़न को सेटअप करने में ही लग जाता है, ठीक ना। तो बहुत ही स्लो लगा मुझे, तो इतना स्लो मैं एक्सपेक्ट नहीं किया था। अगर आप season 1 देखेंगे तो अच्छा खासा पेस मेंटेन करके चला है, हर एपिसोड के बाद दूसरा एपिसोड जो है कनेक्टिविटी अच्छा खासा पेस मेंटेन किया, एक क्यूरोसिटी जनरेट करते हुए आगे बढ़ा है। तो मुझे पेस को लेकर थोड़ा सा इशू लगा। तीसरा मुझे जो इशू लगा कि बहुत सारे एंगल को यहाँ पे इंटर करा दिया गया है, दद्दा भैया से लेके यहाँ वहाँ पुलिस वुलिस सबका एंगल एक साथ यहाँ पे मर्ज कर दिया गया है और कोशिश किया गया इसको और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। लेकिन एज ए व्यूअर मुझे बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन लगा, कंफ्यूजिंग लगा। और अगर बहुत सारे एंगल को हटा के थोड़ा कम एंगल रखा जाता तो शायद और कैरेक्टर्स को निखरने का मौका मिलता। जो कुछ कुछ कैरेक्टर्स जो दबा हुआ रह गया उसको और चांस मिलता कि वो बाहर निकल के आए और अपने आप को अच्छी तरह से एक्सप्रेस कर पाए। तो मुझे वो चीज़ लगा कि इतने सारे एंगल का कोई ज़रूरत नहीं था, फिर भी यहाँ पे ज़बरदस्ती घुसाया गया है शायद season 3 बनाने के लिए भी। तो ये मुझे कुछ लगा, ये खराबी था। अगर इसको सुधार किया जाता तो और मुझे अंदर से खुशी मिलता, बिकॉज मैं बहुत दिनों से इसके लिए इंतज़ार कर रहा था। आप लोग भी शायद कर ही रहे होंगे, ठीक है। अच्छा, अब आ जाते हैं एक, एक्टिंग के बारे में। तो एक्टिंग में तो सबसे पहले दिव्येंदु ऑब्वियसली इस बार भी अपने कंधे पे वो लेके गया इस पूरे वेब सीरीज़ को। गुड्डू भैया है ठीक है अपनी जगह पे, लेकिन वो इस बार एक ही जैसे एक्सप्रेशन के साथ कैरी किए पूरे वेब सीरीज़ को।
उनमें जो लेयर्स फर्स्ट सीज़न में दिखा दिया था एक्टिंग में, तो यहाँ पे उतना लेयर्स हमको गुड्डू भैया के एक्टिंग में, मतलब अली फजल के एक्टिंग में उतना दिखा नहीं जितना दिव्येंदु मतलब मुन्ना भाई के एक्टिंग में दिख, मुन्ना भैया के एक्टिंग में दिखा। उनमें उन, उ, उ, मुन, जो दिव्येंदु है उसका डायलॉग डिलीवरी उसमें थोड़ा सा ह्यूमर था और ह्यूमर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Mirzapur 1 में आप देखिएगा इतना सारा ह्यूमरस सीन है तो वो याद रह जाता है हमेशा। तो यहाँ पे ह्यूमर का बहुत ज़्यादा कमी था। तो कहीं कहीं पे मुन्ना भाई, मुन्ना भैया जो है दिव्येंदु जो वो लेके आ, आ रहा था ह्यूमर, तो वो अच्छा लग रहा था। तो मुन्ना भैया मतलब दिव्येंदु जो है वो एक नंबर एक्टिंग किया। दूसरा गुड्डू भैया जो है सिमिलर टाइप का ही एक्सप्रेशन कैरी किया पूरा सीज़न, तो मुझे कुछ खास लगा नहीं। आते हैं नेक्स्ट मेन कैरेक्टर कालीन भैया, जो एक सॉलिड बहुत ही पावरफुल कैरेक्टर Mirzapur 1 में रहे हैं, लेकिन सिर्फ Mirzapur 2 में वो भी बहुत, आ, बहुत ही वीक हमको लगा, कैरेक्टर वाइज बहुत ही वीक दिखाई दिया उनको। तो वो, वो भी बहुत अच्छा अच्छा ह्यूमर वहाँ पे season 1 में इंट्रोड्यूस किए थे, लेकिन यहाँ पे बहुत कम जगह उनका है जहाँ पे जो पंच लाइन इस्तेमाल की। तो एक पंच लाइन मुझे बहुत अच्छा लगा है कालीन भैया का, वो एक कहते हैं एक संदर्भ में कि लगता है साला एनपीए बन के रह गए। एनपीए का मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट, एक बैंकिंग फाइनेंशियल टर्म है एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो एनपीए बन के रखता है, लगे रह गए हैं, लगता है साला ज़िंदगी एनपीए बन के रह गया मेरा, है ना। तो ये जो है, ये जो पंच लाइन है किस संदर्भ में आप अगर देखिएगा तो पता चल जाएगा, अच्छा खासा इसमें ह्यूमर फील होता है, हम लोग को हंसी भी आता है। तो ये सब चीज़ है। लेकिन और जैसे कुछ कुछ कैरेक्टर दद्दा त्यागी, उनके साथ और अच्छा किया जा सकता था because वो इंटरेस्टिंग कैरेक्टर था। उसके बाद और एक कैरेक्टर जो है हमको रति रति शंकर जो है उसका बेटा शरद, बहुत ही निराश किया because एक जैसा एक्सप्रेशन पूरा सीज़न कैरी किया है, एकदम एक जैसा पूरा टेंशन में एक जैसा एक्सप्रेशन, एक जैसा एक्सप्रेशन कैरी करने वाला उसमें लेयर्स नहीं दिखता है, तो एक जैसा एक्सप्रेशन पूरा सीज़न कैरी किया, तो मुझे वो बेकार सा लगा उसका एक्टिंग। बाकी जो है अपना अपना छोटा छोटा कैरेक्टर जो है, कैरेक्टर एक्टर जो है वो अपना परफॉर्म किया, अपना जितना लेवल तक कर सकता है किया, बहुत हद तक मैच भी किया है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए Mirzapur 2 तो मुझे जितना एक्सपेक्टेशन था उस हिसाब से वो फुलफिल नहीं किया है। तो मैं चाहता था और अच्छा करे, लेकिन पता नहीं क्यों हर जो अच्छा वेब सीरीज़ होता है उसका सेकेंड सीज़न में इतना ख़राब क्यों हो जाता है। तो जो भी है आप लोग देखिए, आप लोग को शायद अच्छा भी लगे, बट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे उतना खास लगा नहीं। अगर season 1 से compare करें तो season 1 को अगर हम 5 में 4.5 दे सकते हैं, तो यहाँ पे 5 में इसको 2.5 से ज़्यादा दे नहीं सकते हम, ठीक है, because बहुत सारा लूप होल्स है। हालांकि हाइप के वजह से चल जाएगा बहुत ज़्यादा, लेकिन अगर ओवरऑल एनालाइज किया जाए इसको तो इसमें बहुत सारा लूप होल्स है, स्टोरी लाइन से लेके एक्टिंग से लेके और जो कैरेक्टर जिस तरह से डेवलप किया गया है और जिस तरह से प्रेजेंटेशन हुआ है, तो कुछ कुछ लूप होल्स है। तो मुझे लगता है आप लोग देखिए, ठीक है, एनालाइज कीजिए आप लोग भी कैसा लगा मेरा, अब मेरा जो थॉट प्रोसेस है उसके साथ मैच कर रहा है कि ना, आप लोग को जो हम जो जो चीज़ बताएं हैं कि आप लोग को भी वही सारा लूप होल्स दिख रहा है कि नहीं, कमेंट सेक्शन में बताइए देख के, ठीक है। Thank you.